सो, नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं oppo Reno 10 mobile में इन display fingerprint lock कैसे लगाया जाता है। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हो हमारे मोबाइल में इन display fingerprint lock लगा हुआ है और जैसे ही मैं fingerprint sensor पर टच करता हूं तुरंत दोस्तों मोबाइल ओपन हो जाता है। तो आप कैसे इन display fingerprint lock अपने मोबाइल में लगाओगे, चलिए दोस्तों मैं आप सभी लोगों को बता देता हूँ। तो इसके लिए आप सभी लोगों को करना क्या होगा दोस्तों, आप अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लीजिए। मोबाइल की सेटिंग ओपन होने के बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर पासवर्ड सिक्योरिटी का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर fingerprint का ऑप्शन दिखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए न्यूमेरिक अल्फा न्यूमेरिक पैटर्न जिसके साथ आप fingerprint lock लगाना चाहते हैं उस पर आप क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर सेकेंड चलते हुए दिखाई देंगे तो आपको वेट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर एक पैटर्न बनाना होगा, जो भी आप डालना चाहते हो वो डाल दीजिए। ये स्क्रीन लॉक रहेगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए इन display fingerprint sensor बना हुआ है, तो अपना फिंगर इस पर स्कैन करवा लीजिए फटाफट। तो मैं जल्दी जल्दी से स्कैन करवा लेता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने जो है fingerprint स्कैन करवा लिया है। उसके बाद डन के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। बस आपके मोबाइल में in display fingerprint lock successfully लग चुका है, जैसे कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हो। तो इस प्रकार से आप इन display fingerprint lock.